Hi everyone, welcome back to my channel Colourful Threads. So friends, आज मैं जो लेके आई हूँ वो है बहुत ही खूबसूरत प्यारा सा एक table cover, आसनी, पूजा आसनी या फिर टेब, Tablemat जो भी कह सकते हैं आप। बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत और प्यारा है। आप इसमें बची हुई ऊन को भी यूज़ कर सकते हैं फ्रेंड्स। अगर आपके पास बहुत कलर की बची हुई ऊन है तो भी आप इस प्रोजेक्ट को बना सकते हैं। तो पहले मैं आपको ये प्यारी सी डिज़ाइन दिखाती हूँ। बहुत ही खूबसूरत और प्यारी सी डिज़ाइन है जिसमें मैंने टिक्कियों को बनाया है। ये सब अलग-अलग टिक्कियाँ बनी हुई हैं और इन्हें ऐड करना भी बहुत ही ज़्यादा आसान है। बहुत इजी तरीके से ये ऐड हो जाती हैं। मैंने इन्हें सिर्फ दो कलर में बनाया है, green and lemon yellow colour में। बट आप चाहें तो ये जितने भी फ्लावर्स बने हुए हैं इन्हें आप अलग-अलग कलर से बना सकते हैं बची हुई ऊन से। प्लस एक बेस कलर ले लें, वाइट ले लें, रेड ले लें, ब्लैक ले लें या कोई भी कलर जो आपके सारे बीच के फ्लावर्स के बने हुए कलर्स में सेट हो सके, अच्छा लगे, ऐसा कोई कलर आप बेस कलर के तौर पर ले लें तो बहुत ही खूबसूरत लगता है। मैंने जिस इसमें बनाया है एक रो में वन टू थ्री फोर टिक्कियों को लगाया है और इधर पांच हैं। बट आप इसे जितना बड़ा चाहें उतना बड़ा बना सकते हैं और बहुत जल्दी बन के रेडी हो जाता है। पहले सारे फ्लावर्स को बना लीजिए, जितना भी बड़ा आपको बनाना है पहले कुछ फ्लावर्स को रेडी कर लीजिए, उसके बाद इन्हें जोड़ना स्टार्ट करिए। और एक टिक्की को जोड़ने में सिर्फ आपको एक मिनट से डेढ़ मिनट लगता है। बहुत जल्दी ये जोड़ के भी रेडी हो जाता है। देखने में काफ़ी प्यारा लगता है और इतनी जल्दी बन के रेडी हो जाता है कि अगर आप पूरे एक साथ बनाने वाले table cover बनाएंगे तो उनके कंपैरिजन में ये table cover बहुत जल्दी बन के रेडी होता है। साथ ही मैंने इसका जो ये बॉर्डर बनाया है, ये जालियों वाला नेट जो बॉर्डर बनता है वो बॉर्डर बनाया है और बहुत ही खूबसूरत सा मैंने ये इसका फाइनल लुक दिया हुआ है। ये बहुत ही प्यारी सी ये कंगूरे वाली जो डिज़ाइन है ये बहुत खूबसूरत सी लगती है। इस डिज़ाइन को मैंने इसमें यूज़ किया है, table cover के तौर पर बना रहे हैं। ये डिज़ाइन बहुत लटक लटकती है जब नीचे तो बहुत ज़्यादा प्यारी लगती है। सो फ्रेंड्स, मैं तो सजेस्ट करूँगी अगर आपके पास बची हुई ऊन है तो आप इस प्रोजेक्ट को ज़रूर से ज़रूर बनाएं। और अगर आप दो कलर में बनाना चाहते हैं तो भी आप बहुत से कॉम्बिनेशन है जिसे आप बना सकते हैं। येलो एंड वाइट में, pink and white, red and white में भी बना सकते हैं, या फिर येलो के साथ आप फिरोज़ी भी लगा सकते हैं, ब्लैक और येलो भी बना सकते हैं। तो कॉम्बिनेशन जो आप चाहें वैसे बनाएं, बट किसी भी कॉम्बिनेशन में बनाएंगे अच्छा ही लगेगा। अगर आपको ये डिज़ाइन अच्छी लग रही हो तो पहले फटाफट से एक लाइक ज़रूर कर दीजिए, लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। और अब फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इसे subscribe कर लें ताकि मैं जो भी वीडियोस अपलोड करूं उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो चलिए फिर स्टार्ट कर लेते हैं आज का अपना ये वीडियो। ये जो पूरा पैटर्न मैंने बनाया है फ्रेंड्स, ये थ्री प्लाई की वूल से बनाया है और इसे बनाने में मैंने यूज़ किया है थ्री पॉइंट फाइव एम एम की क्रोशिया हुक है। ये थ्री पॉइंट फाइव एम एम की क्रोशिया हुक से बनाया है। तो आप जो भी क्रोशिया हुक ले वो अपने वूल के अकॉर्डिंग ले, वूल के अकॉर्डिंग लेंगे तभी चीज़ अच्छी बन के रेडी होती है और उसमें कर्लिंग वगैरह नहीं आती है। तो चलिए फिर स्टार्ट कर लेते हैं आज का अपना ये पैटर्न।
ओके, तो इस डिज़ाइन को बनाने के लिए सबसे पहले इसका बीच का फ्लावर बनाएंगे और फ्लावर बनाने के लिए सब
आठ चेन बना लेनी है। सबसे पहले आठ चेन बनाएंगे। One two three four five six seven eight और आठ चेन बना के जो पहली वाली चेन है इसमें अपने वर्क को स्लिप स्टिच से ऐड कर दीजिए। एक चेन, धागे को थोड़ा सा लंबा खींच लेंगे, जितना भी लंबा आपको पफ बनाना इसमें आप चाहते हैं उतना लंबा धागा खींचें इसमें। और ये देखिए जो बीच का होल रेडी हुआ है इसी में हमें पफ्स बनाने हैं। इसी होल से डालेंगे। एक, दो, तीन, चार और पाँच। तो टोटल पांच बार हमने यहाँ पे धागे को ग्रैब करके निकाल लिया है और अब इन सारे लूप्स को एक साथ ओवर कर लेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच। पाँच चैन बनाएंगे और फिर से इसी वाले होल से डालेंगे और पांच बार ऐसे ही धागे को ग्रैब करके पफ बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच। अगेन सारे लूप्स को ओवर कर लेंगे एक साथ और पांच चैन। एक, दो, तीन, चार, पाँच। फिर से इसी लूप से डालेंगे और पांच बार धागे को ग्रैब करके निकाल के पफ बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार और पाँच। टोटल आठ बार हमें इसी तरीके से करना है। आठ पफ बना के इसमें रेडी करने हैं और हर पफ के बाद इस तरीके से पांच चैन का स्पेस देना है। एक, दो, तीन, चार, पाँच। ओके, तीन बार हमने बना लिया है, पांच बार और इसमें बनाएंगे। टोटल आठ पफ बन के इसमें रेडी होंगे।
ये देखिए
इस तरीके से एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, टोटल एट पफ बना के रेडी कर लिए हैं। और वर्क के एंड में फिर से पाँच चैन बनाएंगे, चार और पाँच। और जो हमारा पहला पफ है इसके ऊपर जहां आपने ऐड किया है, है पफ को बांधा था उसी स्पेस पे ऐड कर दीजिए। एक चैन बना के धागे को कट कर। ओके, इस तरीके से फ्रेंड्स आपको इसमें फ्लावर बनाने हैं। आप चाहें तो एक एक फ्लावर बना के ऐड करते जाएं और फिर दूसरा पहला एक पूरा बना लें, उसके बाद दूसरा बना के उसे ऐड कर लें। और आप चाहें तो पहले सारे फ्लावर्स बना के रेडी कर लें, उसके बाद उन्हें एक एक करके ऐड करें। मैंने यहाँ पे फ्लावर सारे बना के रेडी कर लिए हैं, जितने भी मुझे बनाने थे उतने फ्लावर्स मैंने इसमें बना लिए हैं। आपको एक रो जब आप पूरी बना लेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि इसमें चौड़ाई कितनी है और कितनी आनी है चौड़ाई, और उतनी चौड़ाई में आपको कितने फ्लावर्स बना के रेडी करने हैं।
पहले कुछ फ्लावर बना के रेडी कर लीजिए, दस, बारह या पंद्रह जो भी आपको बनाने हैं, उसके बाद फिर इन्हें जोड़ना स्टार्ट करते हैं। तो अब इन्हें कैसे ऐड करना है ये मैं आपको बताऊंगी। तो सबसे पहले आपको पहला वाला फ्लावर लेना है, एक फ्लावर ले लेना है इसमें। फ्लावर लेने के बाद जिस भी कलर को आपको यूज़ करना है, मैं यहाँ पे लेमन कलर यूज़ कर रही हूँ, उस कलर को अब आप यूज लेंगे और इसमें किसी भी एक पाँच जो स्पेस है पांच चैन का, इसमें वर्क को ऐड कर देंगे। ओके, एक चेन बना लेंगे प्रॉपरली सेट करने के लिए। और अब जो ये नेक्स्ट वाला चेन स्पेस है, यहाँ पे सात डबल क्रोशिया बना के रेडी करनी है। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात। ओके, सेवन डबल क्रोशिया हो गई। तीन चैन बनाएंगे, वन, टू एंड थ्री, और तीन चैन बना के फिर से इसी वाले स्पेस में जहाँ पे आपने सात डबल क्रोशिया बनाई है, इसी स्पेस में फिर से सात डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और ये सात। और इसके नेक्स्ट वाली जो चेन स्पेस है, एक में देखिए हमने धागे को ऐड किया था, दूसरे वाले में सात डबल क्रोशिया, तीन चेन और सात डबल क्रोशिया बनाई थी। और अब जो इसके बाद वाला चेन स्पेस है, इसमें वर्क को सिंगल क्रोशिया से ऐड कर देंगे। और फिर से इसके बगल वाला जो चेन स्पेस है, इसमें सात डबल क्रोशिया, तीन चेन और सात डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक, दो, सात, सात डबल क्रोशिया हो गई। अब तीन चेन बनाएंगे और फिर से इस स्पेस पे सात डबल क्रोशिया, दो, छः और सात। ओके, और फिर से नेक्स्ट वाले में ऐड कर देंगे। तो इस तरह से आपको बनाना है। एक बार बन गया, दो बार बन गया, यहाँ पे ऐड किया है, उसके बाद फिर इसमें सात डबल क्रोशिया, तीन चेन और सात डबल क्रोशिया बनाएंगे। उसके बाद वाली में ऐड करेंगे और उसके बाद वाली में फिर से सात डबल क्रोशिया, तीन चेन और सात डबल क्रोशिया बना के रेडी करेंगे। तो इसे पूरा मैं बना लेती हूँ, फिर आगे इस तरीके से पूरा चारों तरफ बना लिया है।
ये देखिए
और अब जहाँ से हमने स्टार्ट किया था इसी जगह पे फिर से इसे सिंगल क्रोशिया से ऐड करेंगे और एक चैन बना के यहाँ धागे को कट कर लेंगे। एक चैन बनाएंगे, धागे को कट कर लेंगे। तो ये देखिए इस तरीके से टोटल चार कॉर्नर बन के इसके रेडी हो गए हैं। एक, दो, तीन, चार। अब मैं आपको इसमें दूसरा ऐड करना बताऊंगी फ्रेंड्स कि दूसरा ऐड कैसे होगा। तो आपको क्या करना है, फ्लावर आपने बना ही लिया है, फ्लावर को ये जो आपने फ्लावर बनाया है इसमें एक कॉर्नर जैसे आपने इसमें बनाए हैं सेम वैसे ही बनाना है। पहला कॉर्नर बना लीजिए, दूसरा कॉर्नर बना लीजिए और तीसरा कॉर्नर आधा बना लीजिए, मीन्स सात डबल क्रोशा तक बना लीजिए। और तीन चैन जहाँ पे है यहाँ पे इसे ऐड करना बताऊंगी। तो पहले एक, दो और ढाई, मीन्स ढाई कॉर्नर आपको बना लेने हैं, फिर आपको इसको ऐड करना बताती हूँ कि ऐड कैसे होगा। तो ये देखिए इस तरह से एक कॉर्नर बनाया, दो कॉर्नर बनाया और तीसरा कॉर्नर आधा बनाया है। अब इसमें ऐड करेंगे तो एक चैन बनाएंगे। ये हमारा फ्रंट साइड है। दूसरा वाला जो है आपको इसके बैक, ये देखिए ये बैक है ना इसका, तो इसका बैक और इसका बैक एक साथ आपको लेना है इस तरीके से, ठीक है। ये वाला बैक है और ये बैक है, बैक दोनों एक साथ टच होने चाहिए। एक चैन बना लेंगे इसमें, सात डबल क्रोशा के बाद एक चैन बना लेंगे और उसके बाद इसमें इस तरह से क्रोशा को डालेंगे। इसका वाला जो तीन चैन का स्पेस है, ये देखिए तीन चैन का स्पेस है, इसी में आपको क्रोशा को डालना है। सिंपली धागे को निकालना है और एक सिंगल क्रोशा यहाँ पे बना लेनी है। ओके, और फिर से एक चैन बना लेना है और चैन बना के ये जो अभी सात डबल क्रोशा इसमें बची हुई है, आधा ही बनाया है कॉर्नर हमने, तो इसको पहले पूरा कर लेते हैं और सात डबल क्रोशा इसमें बना के रेडी करते हैं। एक, सात, ओके, सात डबल क्रोशा बना ली। वर्क को दूसरे वाला जो चेन स्पेस है इसमें आपको सिंपल वैसे ही ऐड करना है जैसे डिज़ाइन बनाते हैं। और फिर से जो नेक्स्ट वाला कॉर्नर है, चौथा कॉर्नर बनाने के लिए अगेन आपको पहले इसमें सात डबल क्रोशा बना लेनी है। ऐड आप जो करेंगे वो सात डबल क्रोशा बनाने के बाद जब बीच में तीन चैन का स्पेस आता है फ्रेंड्स, उससे ही ऐड करना है आपको सारे ही अपने फ्लावर्स को। अब बहुत ही खूबसूरत प्यारा सा पैटर्न है ये, बहुत प्यारा लगता है बनने के बाद। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात। अगर आपके पास बची हुई ऊन है तो इसमें आप जितने भी फ्लावर्स हैं वो सब अलग कलर से बना सकते हैं और एक बेस कलर ले सकते हैं इस कॉर्नर के लिए। फ्लावर सब अलग अलग कलर से बनाएं और बेस आप ले लें वाइट कलर का या रेड कलर का, कोई भी कलर ले लें आप, अच्छा ही लगता है उसमें। कोई भी लाइट कलर से अगर आप सारे कलर्स ले रहे हैं प्लस उसमें कोई बेस कलर अच्छा सा लगा रहे हैं जो सब पे अच्छा लगे तो भी ये बहुत अच्छा लगता है और बची ऊन इसमें बहुत आसानी से खपत हो जाती है। अब देखिएगा यहाँ पे चौथा कॉर्नर ऐड करना है मुझे, तो पहले एक चैन बना लिया, कॉर्नर से कॉर्नर को मिलाना है। देखिए ये कॉर्नर हमने ऐड किया था तो अब ये वाला कॉर्नर ऐड करेंगे। सेम वैसे ही ऐड करना है, इसके तीन चैन वाले स्पेस पे डालना है। यहाँ से डाला और एक सिंगल क्रोशिया इसमें बना ली। थोड़ा ढीला ही बनाइएगा इसको तो कॉर्नर अच्छे से बन के रेडी होता है और अच्छा भी लगता है देखने में। फिर से एक चैन बनाएंगे और जो आधा हमारा सात डबल क्रोशिया बनी हुई है, बची हुई है, उसको बना लेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात। और यहाँ पे इसे ऐड करते हुए जहाँ से हमने स्टार्ट किया था सेम उसी जगह पे इसे ऐड कर देंगे। एक चैन बना के धागे को कट कर लेंगे।
ये देखिए
इस तरीके से दो जो मेरे फ्लावर्स हैं वो ऐड हो चुके हैं। और अब आपको एक लाइन में जितने भी फ्लावर्स बनाने हैं, जितने भी फ्लावर्स लगाने हैं चौड़ाई के अकॉर्डिंग उतने लगा लें। जैसे कि जैसे मैंने ये आपको बताया है ऐड करना। फिर से आपको ढाई कॉर्नर बना लेना है और इस वाले कॉर्नर और इस वाले कॉर्नर पे ऐड कर देना है। उसके बाद अगेन ढाई कॉर्नर बना के आपको ए, एक कॉर्नर पे ऐड कर देना है। यहाँ देखिए ये दोनों ऐड हो चुका है।
सो, इसी तरह से आपको बाकी के भी सारे फ्लावर्स इसी में ऐड कर लेने हैं।
अभी मैंने इसमें चार ही लगाए हैं। पहले मैं आपको इसके नीचे का बता देती हूँ, फिर मैं अपनी नीड के अकॉर्डिंग इसमें लगा लूँगी। तो यहाँ देखिएगा, जैसे ही आप, जैसे आपने ऊपर लगाए हैं, अब इसके नीचे वाली रो आपको रेडी करनी है। तो नीचे वाली रो रेडी करने के लिए जो पहला वाला फ्लावर ऐड करेंगे वो सेम वैसे ही ऐड करेंगे जैसे ऐसे इसमें ऐड किया है। तो मैंने वन, टू और टू एंड हाफ यानी ढाई बना लिए हैं। ढाई बना के फिर से वैसे ही करेंगे, एक चेन बनाएंगे और एक चेन बना के ये देखिएगा ये वाला जो हमारा पार्ट है सेम इसी में आपको ऐड करना है। तो इसी की चेन में आपको फिर से डालना है और इस तरीके से सिंगल क्रोशा बना लेनी है। बस इस चीज़ का ध्यान देना है, बैक साइड दोनों एक साथ रहेंगे। फिर से सात डबल क्रोशा इसमें बनाएंगे, सात, सात डबल क्रोशा हो गई। अगेन ऐड कर देंगे नेक्स्ट वाले में, चौथा और लास्ट कॉर्नर बनाएंगे। पहले सात डबल क्रोशा बना लेंगे इसमें, सेवन, ओके, सात डबल क्रोशा हो गई। फिर से एक चेन बनाएंगे और अब इसे ऐड करेंगे लास्ट कॉर्नर में।
सिर्फ आपको कॉर्नर से कॉर्नर ऐड करना है और इसमें कुछ भी नहीं है फ्रेंड्स, बहुत ही इजी पैटर्न है और आप जितना बड़ा चाहें इसे बना सकते हैं, जितना भी बड़ा बनाएं बहुत ही खूबसूरत भी लगती है ये tablemat देखने पे। अगर आपके घर में बड़ी टेबल है तो आप इस तरीके का एक tablecover उसमें बना के डाल सकते हैं, बहुत ही प्यारा लगेगा देखने में, बिल्कुल अलग डिज़ाइन। और अगर आप मल्टी कलर बनाते हैं तो और भी ज़्यादा खूबसूरत लगने वाला है ये। सात तीन चार, अगेन वर्क को जहाँ से स्टार्ट किया था उसी वाली चेन में ऐड कर देंगे और एक चेन बना के धागे को कट कर लेंगे। तो ये देखिए एक रो तैयार हुई, जितने बनाना है एक रो में पहले लगा लीजिए और उसके बाद दूसरी रो में पहला हमने ऐड कर दिया है और अब हमें जो इसके बाद वाले फ्लावर बनाने हैं वो एल शेप में ऐड करने हैं। इधर से ऐड करूँगी और इधर से ऐड करूँगी, ठीक है। तो पहले इसमें बना लेती हूँ, यहाँ से स्टार्ट करूँगी। देखिएगा वैसे ही धागे को पहले ऐड करेंगे और ऐड करके एक फ्लावर पूरा बना के रेडी कर लेंगे। एक इसमें एक जो कॉर्नर है पहले एक कॉर्नर बना के रेडी कर लेते हैं, एक और आधा मीन्स पहला कॉर्नर बनाएंगे और दूसरे का आधा बनाएंगे, डेढ़ कॉर्नर बना के रेडी करेंगे। अभी तक आप ढाई कॉर्नर बना रहे थे, अब डेढ़ कॉर्नर बना के पहले एक लीफ बना लीजिए और उसके बाद दूसरी वाली आधी बना लीजिए। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने डेढ़ कॉर्नर बना लिया, एक पूरा बना लिया और अब आधा बनाया है। फिर से एक चेन बनाएंगे और अब जो ये सेकंड वाला है तो इसका देखिए पहले इस कॉर्नर को ऐड करेंगे, फिर इस कॉर्नर को ऐड करेंगे और उसके बाद फिर इस कॉर्नर को ऐड करेंगे। तो इस कॉर्नर को ऐड करने के लिए पहले देखिए यहाँ पे ऐसे इन दोनों को जोड़ देंगे और कॉर्नर से कॉर्नर मिलाएंगे और एक सिंगल क्रोशिया बना लेंगे, एक चेन और अगेन पहले यहाँ पे सात डबल क्रोशिया बना के रेडी कर लेते हैं। दूसरा कॉर्नर पूरा कर लेंगे, उसके बाद ही इसको आगे जोड़ेंगे। तो दूसरा कॉर्नर बना लेते हैं और तीसरा कॉर्नर भी आधा बना के रेडी कर लेते हैं। ये दूसरा कॉर्नर रेडी हो गया। फिर से इसे नेक्स्ट वाले चेन स्पेस में ऐड करते हैं और उसके बाद वाला जो कॉर्नर है मीन्स थर्ड कॉर्नर को आधा बना के पहले रेडी कर लेते हैं। इसमें सात डबल क्रोशिया पहले बना के रेडी कर लेंगे। ये देखिए तीसरा भी आधा बन के रेडी हो गया। वैसे ही एक चैन बनाएंगे और अब देखिएगा रख के दिखाती हूँ मैं आपको, ये वाला कॉर्नर ऐड हो गया है। अब इसे हमें ऐड करना है, तो इसे ऐड करने के लिए अब देखिएगा क्या करेंगे, सेम ऐसे ही लेंगे इसे और जो ये पहला वाला है, ठीक है, सारे हमने इसी में ऐड किए हैं तो इसको भी इसी में ऐड करेंगे। जो पहली वाली आपकी फ्लावर है इसी फ्लावर में इसको भी ऐड कर देना है। जो इसका वाला कॉर्नर है देखिएगा ये वाला इसका कॉर्नर है, इसमें ही हमने इनको और इनको ऐड किया है तो इसे भी इसमें ही ऐड करेंगे।
सेम वैसे ही ऐड, सेम वैसे ही करना है। एक चैन बना के आपको सिंगल क्रोशा बना लेनी है और अब इसमें बाकी का जो सात डबल क्रोशा बची हुई है पहले इसे बना लेते हैं। सात, ठीक है, देखिए पहली हो गई, दूसरी हो गई, तीसरी भी हो गई। फिर से इसे नेक्स्ट वाले चेन स्पेस पे ऐड करेंगे और जो चौथा कॉर्नर है उसे भी पहले आधा बना के रेडी कर लेंगे। सात हो गया। अब देखिएगा फिर से मैं रख के दिखाती हूँ। अब आपको इस कॉर्नर को ऐड करना है, ये आपने ऐड कर लिया, ये ऐड कर लिया और अब आपको लास्ट वाला ऐड करना है तो इसे भी सेम वैसे ही ऐड करेंगे। पहले एक चेन बना लेते हैं और एक चेन बना के जो कॉर्नर से कॉर्नर को टच कर देंगे, मिला देंगे और यहाँ पे एक सिंगल क्रोशिया बना लेंगे। देखिए इस तरीके से, ओके। फिर से एक चेन और अब इसका बाकी का जो सात डबल क्रोशिया है उसे पूरा कर लेंगे। करेंगे और एक चेन बना के धागे को कट कर लेंगे। तो ये देखिए कितना सिंपल है ना, आराम से। और ये देखिए फिनिशिंग इसकी देखिए कितनी अच्छी आती है एक जगह से जब आप तीन ऐड करेंगे। अब आपको इसमें इसको ऐड करना है सेम ऐसे ही जैसे आपने दूसरा ऐड किया है वैसे ही आपको तीसरा ऐड करना है। पहले एक डेढ़ आपको लीफ बना लेनी है, इधर वाले में ऐड करेंगे, पहले इसमें ऐड करेंगे, उसके बाद फिर इसमें ऐड करेंगे। इसका मतलब है ये जो दूसरी वाली का है जिसमें आपने बाकी के दोनों ऐड किए हैं उसी में आपको जो कॉर्नर है वो भी ऐड करना है सेंटर वाला। जैसे आपने इसमें पहले में ऐड किया है तो इसमें आप दूसरे वाले पे ऐड करेंगे इस जगह पे, ठीक है। और फिर जब आप इस वाले में आएंगे, इसके नीचे वाला ऐड करेंगे तो आप इस वाले में ऐड करिएगा। सेम वैसे ही आपको इसके नीचे भी चलना है। पहले आपको इस पहले फर्स्ट को ऐड कर देना है, फिर एल शेप में ऐड करना है। नीचे वाली जब ऐड करेंगे तो जब आप बीच वाला पॉइंट ऐड करेंगे तो आप पहले वाले में इस पे ऐड करेंगे, ओके। इसमें ना ऐड करके इसमें ऐड करिएगा। इसमें जब ऐड करेंगे तभी ये देखिए कॉर्नर की फिनिशिंग अच्छी आएगी, जिसमें आपने सारे ऐड किए, एक दो तीन, तीनों जो फ्लावर एक जगह पे ऐड होंगे वो एक पे ही ऐड होंगे। इधर का भी जो तीनों फ्लावर ऐड होंगे, देखिए दो और एक और दो, ये जो दो मैंने ऐड किए हैं वो एक जगह पे मीन्स इस पे ही ऐड किए हैं जो ये वाला है। तो चौथा भी जब आप ऐड करेंगे तो आप इसमें ही ऐड करेंगे। सेम वही पोजीशन आपको नीचे भी करनी है। जब आप ऐड कर लेंगे, पहला वाला ऐड करेंगे तो आप उसे इसी में ऐड करिएगा। फिर जब आप कॉर्नर में ऐड करेंगे, मतलब बीच में आएंगे सेंटर पे, तो एक यहाँ पे ऐड होगा, दूसरा भी इसी पे ऐड होगा जिसमें आपने पहला वाला और दूसरा वाला ऐड किया है।
इस तरीके से बनाएंगे तो कॉर्नर अच्छा बनेगा। मीन्स जितने भी एक जगह पे जितने भी फ्लावर अटैच हो रहे हैं वो एक पॉइंट पे ही अटैच होंगे, एक दूसरे में नहीं। ऐसा नहीं करिएगा कि यहाँ वाला आप यहाँ ऐड कर दें या फिर इसे ऐड करने के लिए आप इसे ऐड कर दें, ऐसा नहीं होगा। सिर्फ जहाँ पे है एक में ही सारे आके मिलेंगे। ये भी इसी में मिलेगा, ये भी इसी में मिलेगा और ये भी इसमें ही मिलेगा। सेम वैसे ही आपको थर्ड में करना है। ये वाला देखिए आपने इसमें मिलाया है, ये भी आपने इसी में मिलाया है, तो अब आप जो ऐड करेंगे वो भी आप इसमें ही मिलाएंगे और सेम पोजीशन आपकी लास्ट वाले में भी होगी। तो ऐसे ही आपको एक एक करके सारे ऐड करने हैं और आप जितना बड़ा बनाना चाहते हैं फ्रेंड्स आप इसे उतना बड़ा बना लीजिए। उसके बाद मैं आपको इसका बॉर्डर बनाना बताऊंगी, बहुत ही सिंपल और ब्यूटीफुल सा बॉर्डर, जिससे कि ये पूरा आपका टेबल कवर या आसनी का लुक ले ले प्रॉपर। इस तरीके से अगर आप रखेंगे तो ये अधूरापन सा इसमें कुछ लगेगा कि सिर्फ आपने टिक्कियाँ जोड़ दी हैं। जब तक आप इसे प्रॉपर बॉर्डर लुक नहीं देंगे तब तक फिनिशिंग नहीं आएगी। तो पहले आप पूरा बना लीजिए, फिर मैं आपको इसका बॉर्डर बनाना बताती हूँ। ओके, तो ये देखिएगा फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने इतना बना के रेडी कर लिया है। जैसा मैंने आपको बताया था सेम वैसे ही सारी टिक्कियाँ इसमें ऐड कर ली हैं। आप जितना भी बड़ा बनाना चाहें लंबाई में और चौड़ाई में आपको उतनी ही टिक्की ऐड करनी है, इस चीज़ का ध्यान दीजिएगा। और अब इसमें इसका बॉर्डर बनाएंगे। बॉर्डर बनाने के लिए ये देखिए यहाँ पे जो कॉर्नर है, कॉर्नर पे आपको वर्क को अपने ऐड कर लेना है। अगर आप कंट्रास्ट धागा लगाना चाहते हैं तो कंट्रास्ट लगा सकती हैं और अगर सेम कलर से ही बॉर्डर बनाना है तो सेम कलर से भी आप बॉर्डर को बना सकते हैं। तो अब इसमें बनाएंगे टोटल छः चेन, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और छः चेन बना के सेम इसी पॉइंट पे, इसी जगह पे जो पहला वाला आपका डबल क्रोशिया है इसके ऊपर ऐड कर दीजिए। Okay, again one two three four, छः चैन बनाने के बाद अब देखिएगा यहाँ पे जहाँ पे बनाया है एक दो तीन चार, इस पे ऐड कर लेंगे। फिर से छः चैन, एक दो तीन चार पाँच छः और छः चैन बना के यहाँ से एक दो इधर बची है तो एक दो इधर छोड़ेंगे, एक और दो के बाद जो तीसरी वाली है इसमें ऐड करेंगे। फिर से छः चैन, एक दो तीन चार पाँच छः, छः चैन बना के एक दो तीन चार पाँच, जो बीच वाला पार्ट है यहाँ पे देखिएगा यहाँ पे ऐड कर देंगे। मीन्स सुटेबल प्लेस पे जहाँ पे भी आपको लग रहा हो ऐड हो सकता है वहाँ पे इसे अपने वर्क को ऐड कर दीजिए। फिर से एक दो तीन चार पाँच छः, छः चैन बनाएंगे और छः चैन बना के इसे सेम वैसे ही इधर से चौथे या पांचवें पे ऐड कर देंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच और छः, और अब इस जगह पे ऐड करेंगे। तो जहाँ पे भी आपको सुटेबल प्लेस लग रहा है उस जगह पे इसे छः छः चैन बना के ऐसे ही ऐड करना है। बस वर्क थोड़ा लूज़ हो, बहुत ज़्यादा टाइट नहीं होना चाहिए। टाइट होगा तो फिर अच्छा नहीं लगेगा, तो थोड़ा हल्का सा लूज़ वर्क ही बना के इसे इसी तरीके से पूरा एक साइड का बना के नेक्स्ट वाले कॉर्नर पे आ जाना है। तो ये देखिए सेम वैसे ही छः छः चैन बना के एक दूसरे में ऐड करते हुए मैंने पूरा बना लिया है। और अब मैं कॉर्नर पे हूँ। कॉर्नर पे फिर से वैसे ही पहले छः चैन बनाएंगे, तीन, चार, पाँच और छः। छः चैन बना के आपको इस बीच वाले पे ऐड कर देना है, ठीक है। जस्ट कॉर्नर पे इसे ऐड करना है। One, two, three, four, five, six. और सेम जैसे यहाँ पे इधर की साइड बनाया है, सेम ऐसे ही अब दूसरी साइड बना लेना है। छः छः चैन बना के सेम वैसे ही आपको ऐड करना है और चारों तरफ इसी तरीके से बना के रेडी करना है पूरा। सेम ऐसे ही छः छः चैन बना के पूरा रेडी करेंगे।
और पूरी तरफ चारों तरफ देखिएगा इसी तरीके से मैंने बना लिया है छः छः चेन करके। और अब जहाँ पे आपने वर्क को स्टार्ट किया था उसी जगह पे अपने वर्क को ऐड कर देना है। सेम उसी पॉइंट पे वर्क को पहले ऐड कर देंगे और अब यहाँ पे पहले दो सिंगल क्रोशा बनाएंगे, एक और दो, ठीक है। जो फर्स्ट चेन हमारी है उसके बीच में आ गए हैं सिंगल क्रोशा बना के। और अब यहाँ पे एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, छः चैन बनाएंगे, नेक्स्ट वाली चेन में ऐड कर देंगे। अब वर्क आपका सिंपल है, सिर्फ आपको ऐसे ही छः छः चैन बना के अपनी जो नेक्स्ट वाली चेन है उसमें ऐड करना है। और जितना इसका बॉर्डर चौड़ा बनाना चाहते हैं उतना बड़ा बना लेंगे, फिर इसका लास्ट राउंड बनाएंगे छः। तो ये नेट चेन नेट बन के रेडी होती है और किसी भी प्रोजेक्ट में आप इस नेट को बनाएं बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगती है। ये नेट इजी भी होती है, अगर आप एक बिगनर हैं तो भी इसे आराम से बना लेंगे और बनने के बाद बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत भी लगती है। ऊन भी कम लगती है इसमें, देखने में भी खूबसूरत लगती है। खूबसूरत से और सिंपल से डिज़ाइन बहुत ही प्यारी लगती है। किसी भी टेबल कवर या फिर किसी भी टेबल सॉरी Thalposh वगैरह में आप इस तरीके का पैटर्न बना सकते हैं। तीन, छः और अगेन इसे नेक्स्ट वाले में ऐड कर देंगे। ये देखिए, ओके। तो इसी तरीके से आपको इसमें चार से पाँच राउंड बना के रेडी करने हैं। पूरा ऐसे ही राउंड बनाते हुए आ जाना है। कॉर्नर पे भी सेम वैसे ही बस एक के बाद एक आपको ऐड करते जाना है और ऐसे ही छः छः चेन बना के सब में ऐड करेंगे। फिर से लास्ट में जब आप आ जाएंगे तो जहाँ से स्टार्ट किया है इस जगह से देखिए स्टार्ट किया है तो इसी जगह पे ऐड करेंगे इस वाले पॉइंट पे जहाँ पे दूसरी वाली सिंगल क्रोशा बनी हुई है। स्टार्टिंग में आपने दो सिंगल क्रोशा बनाई बनाई है तो जो दूसरी है यहाँ पे ऐड करेंगे। फिर से जो पहली चेन है इसमें दो सिंगल क्रोशा बना के नेक्स्ट वाला राउंड बनाना रेडी करेंगे। तो सेम ऐसे ही आपको चार से पाँच राउंड बना के रेडी करने हैं, उसके बाद फिर इसका फाइनल राउंड बनाएँगे।
तो ये देखिए यहाँ मैंने इसमें पूरा बना के रेडी कर लिया है, चारों तरफ ऐसे ही पूरा नेट पैटर्न बना लिया है। पाँच राउंड बनाए हैं मैंने इसमें, वन टू थ्री फोर और फाइव। आप अगर इससे ज़्यादा बनाना चाहते हैं तो बना सकते हैं, वो आपकी चॉइस है। अब इसमें लास्ट राउंड बनाएंगे। लास्ट राउंड बनाने के लिए देखिएगा यहीं पे किसी भी एक प्लेस में धागे को पहले ऐड कर लेते हैं और अब मैं यहाँ पे वो धागा यूज़ करूँगी जो मैंने बीच में जिसके फ्लावर्स बनाए हैं। तो सेम इसी जगह पे धागे को ऐड करने के बाद अब तो इस तरीके से मैंने धागे को ऐड कर लिया और अब यहाँ पे टोटल पहले एक दो तीन चार पाँच, पाँच चैन बनाई और अब यहाँ पे तीन चैन और एक्स्ट्रा बनाएंगे, एक दो तीन, ठीक है। तो ऊपर से देखिए एक दो और तीन जो थर्ड नंबर वाली चेन है इसी में क्रोशा को डालेंगे और दो डबल क्रोशा बनाएंगे, एक, सेम इसी जगह से फिर से डालेंगे और दूसरी डबल क्रोशा बनाएंगे, दो हो गई। अब यहाँ पे एक दो, दो चैन बनाएंगे और सेम इसी वाले प्लेस पे जहाँ से डबल क्रोशा बना रहे हैं इसी प्लेस में धाग वर्क को ऐड कर देंगे। अगेन दो चैन बनाएंगे और दो डबल क्रोशा, एक और दो, फिर से दो चैन बनाएंगे, एक और दो, और उसके बाद सेम इसी प्लेस पे फिर से ऐड कर देंगे। यहाँ पे जहाँ से ऐड किया है उसी जगह पे ऐड करेंगे, फिर से दो चैन बनाएंगे, एक और दो, और सेम इसी प्लेस पे जहाँ से बना रहे हैं दो बार और डबल क्रोशा बना लेंगे, एक और दो, और फिर से दो चैन बना के ऐड कर देंगे, एक दो, दो चैन बनाएंगे और इसी जगह पे ऐड कर देंगे इसको सेम इसी प्लेस पे जहाँ पे ऐड कर रहे हैं। तो एक ही चैन से आपको ये पूरा वर्क करना है, उसी से आपको ये वाला फ्लावर बनाना है, वहीं से ये वाला भी और ये वाला भी, सब एक ही जगह से बनाना है। और फिर अब यहाँ पे हमें फिर से पांच चैन बना लेनी है, एक दो तीन चार पाँच, पांच चैन बना के अपने वर्क को हमें जो नेक्स्ट वाला चेन है, देखिए एक चैन पे हमने बनाना स्टार्ट किया है और दूसरी चैन पे इसे ऐड कर देंगे, ठीक है। फिर से एक दो तीन चार पाँच, पाँच चैन बनाएंगे, उसके बाद फिर तीन और बनाएंगे, एक दो तीन, ऊपर से एक दो और तीन, तीसरी वाली जो है इस चेन में डालेंगे। जो ऊपर से जो थर्ड नंबर की चेन होगी फ्रेंड्स आपको उस वाली में डालना है और इसमें दो डबल क्रोशा बना लेनी है, एक सेम इसी प्लेस से डालेंगे
और दूसरी, एक, दो दो चेन और फिर से इसी प्लेस से देखिएगा, जहाँ से बनाया है मैं इसी जगह पे फिर से डालूँगी और इसे ऐड कर दूँगी स्लिप स्टिच से। एक, दो दो चेन अगेन इसी प्लेस से डालेंगे। देखिए यहाँ से बना रहे हैं, इसी जगह से फिर से डालेंगे और दो डबल क्रोशिया बनाएंगे, एक, उसी जगह से फिर से एक और डबल क्रोशिया, दो डबल क्रोशिया के बाद दो चेन और अगेन इसी स्पेस पे डाल के स्लिप स्टिच से ऐड कर देंगे। तो दो लीफ बन गई, फिर से एक बनाएंगे, एक दो चेन, सेम इसी प्लेस पे एक और दो डबल क्रोशिया, दो चेन और अगेन इसी स्पेस पे डालेंगे और स्लिप स्टिच से ऐड कर देंगे। अब यहाँ पे पांच चेन फिर से बनाएंगे, एक दो तीन चार पाँच और जो नेक्स्ट वाला चेन है इसमें ऐड कर देंगे। तो पूरे में आपको फ्रेंड्स इसी तरीके से करना है। इस तरीके के डिज़ाइन बन के इसमें बॉर्डर में रेडी होगी और बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत भी लगेगी। तो सेम इसी पैटर्न को रिपीट करेंगे, सब में एक बार ऐड करेंगे, फिर यहीं से स्टार्ट करेंगे, बीच वाला फ्लावर बनाएंगे, फिर से पांच चैन बना के नेक्स्ट में ऐड कर देंगे। तो इसी तरीके से पूरी नेट टाइप ही बनाते हुए इस तरीके का पैटर्न बना के हमें पूरे में रेडी करना है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से पूरे डिज़ाइन बन के रेडी है और आप देख सकते हैं कितना प्यारा और ब्यूटीफुल सा ये पूरा थाल table cover बन के लग रहा है, बहुत ही प्यारा सा लगता है और ये डिज़ाइन इसकी जो बनी है ये भी बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगती है। सो फ्रेंड्स, आई होप आपको ये पैटर्न पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो लाइक share एंड subscribe ज़रूर कर दें। मैं मिलूंगी आपसे कुछ नए आइडियाज़ के साथ अपने नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, thank you and have a nice day.